अयोध्या में 22 जनवरी को राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा को लेकर सांचौर में भी व्यापारियों में जबरदस्त उत्साह नजर आ रहा है। पूरा जो मार्केट है वो सजने के साथ ही 22 जनवरी को मार्केट बंद भी रहेगा और मार्केट बंद के साथ ही यहाँ के जो व्यापारी है वो रामा श्यामा के रूप में उस दिन को मनाएंगे और ज़बरदस्त जो उत्साह है वो व्यापारियों में नजर आ रहा है। तमाम व्यापारी मेरे साथ मौजूद है, जानते हैं कितना उत्साह है 22 जनवरी को राम मंदिर की भव्य जो प्राण प्रतिष्ठा है वो होने जा रही है।
सबसे पहले तो मैं सांचौर के सभी व्यापारियों को, देश के सभी नागरिकों को बधाई देना चाहता हूं कि आने वाली 22 तारीख को भगवान हमारे आराध्य देव भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है। उनके लिए सबको बधाई, आपके चैनल के माध्यम को माध्यम से सबको बधाई देना चाहता हूं। और उत्साह तो ऐसा है कि हमने कभी कल्पना भी नहीं की थी कि सांचौर के अंदर एक दीपावली जैसा भव्य माहौल उत्साह मनाया जा रहा है। सभी व्यापारियों में उत्साह है, घर घर पे रंगोली बनाई जा सजाई जा रही है, हर दुकान सजाई जा रही है। दुकानों के अंदर आप देख लीजिए, आपने आपका कैमरा घुमा लीजिए, हर दुकान के ऊपर लाइटिंग है, झंडे लगे हुए हैं, राम पताका लगी हुई है। उत्साह मतलब अति उत्साह है।
कितना उत्साह नजर आ रहा है व्यापारियों में?
बहुत गजब का, आज दिन तक हमने जिंदगी में नहीं देखा ऐसा उत्साह नजर आ रहा है। अभी हम हाईवे पे निकले हैं तो जगह जगह भगवान राम की झंडियाँ लगी हुई है, दुकानें सजी हुई है, धर्मशाला सजी हुई है, मंदिर सजे हुए हैं। लोगों के अंदर एक मतलब देखते हैं भगवान राम कण कण में है और ऐसा आनंद लोग नहीं चुकेंगे मेरे हिसाब से, जो पहली बार आनंद ले रहे हैं। पूरा भारत राम में बन गया है और होना भी चाहिए। हम भी राम के वंशज हैं और किसके हैं? राम के हैं तो राम के भगत रहेंगे, इसमें तो कोई फर्क है ही नहीं। और हर गांव, हर गली, शहर, बाजार, विदेश, मतलब जहाँ भी लोग बैठे हैं हमारे भारत के, वहाँ दीपावली जैसा माहौल है और वहाँ मना भी रहे हैं। ये ऐतिहासिक और भव्य रहेगा मेरे हिसाब से तो दीपावली से भी बढ़कर ये माहौल दिखेगा दुनिया को।
पूरे मार्केट को सजाया गया है,
बिल्कुल, सब लाइटें लगी हुई है, झंडे लगे हुए हैं, पूरा मतलब दीपावली जैसा माहौल है।
और भी व्यापारी मेरे साथ मौजूद है, उनसे भी जानते हैं कितना उत्साह है राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर।
राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा ये तो दीपावली हो गई, सेम दीपावली तरह मनाया जाएगा, इस तरह व्यापारी में उत्साह है।
कितना उत्साह नजर आ रहा है? उस दिन मार्केट भी पूरे बंद रहेंगे, रामा समा की तरह पूरे व्यापारियों में जबरदस्त उत्साह नजर आ रहा है।
बिल्कुल, पूरा मार्केट बंद रहेगा और 500 साल के बाद में हमारे राम जी टेंट में विराजमान थे और 500 साल के बाद में भव्य मंदिर बना हुआ राम जी के लिए, तो इससे बड़ी हमारे लिए शुभ की बात ही नहीं हो सकती है। और ये पूरा हिंदुस्तान और 36 कौम इसको उत्साह की तरह मना रहा है। ऐसा नहीं कि एक ही कौम मना रही है, 36 कौम के लोग इसको उत्साह की तरह, दिवाली की तरह मना रहे हैं और बहुत ही हिंदुस्तान के हर एक नागरिक के लिए ये शुभ दिन है।
कैसा उत्साह नजर आ रहा है? ग्रामीण इलाकों की बात करें, शहर की बात करें।
सर, उत्साह तो जैसे आज दीपावली आ गई हो, इस तरह सब में हर छत्तीस कौम के अंदर ऐसा लग रहा है जैसे आज राम भगवान विराजमान हो रहे हैं और सबके हर गांव-गांव में उत्साह और रैलियां हो रही है और इतना उत्साह है कि पूछो मत। जय बोलो जय श्री राम, जय श्री
गाँव में कैसा उत्साह है? गाँव में
ऐसा डेकोरेशन तो दिवाली को नहीं होता है, ऐसा डेकोरेशन अब राम जी भगवान विराज रहे हैं, वहाँ पे डेकोरेशन हो रहा है। गांव में भी हर जगह, हर गांव में, हर मंदिर में बहुत बढ़िया उत्साह है और डेकोरेशन बना रहे हैं, रंगोलियाँ बना रहे हैं, बहुत बढ़िया अच्छा उत्साह।
तमाम जो व्यापारियों में जबरदस्त उत्साह भी नजर आ रहा है। एक और व्यापारी भी मेरे साथ मौजूद है। कितना, कितना उत्साह नजर आ रहा है?
अच्छा है, बहुत बढ़िया है।
उत्साह कितना है व्यापारियों में?
बहुत बढ़िया है, एकदम टॉप है, सौ परसेंट है व्यापारियों। दिवाली से भी बढ़
कितना उत्साह है?
दिवाली से भी बढ़कर है सर। नाम गनी भाई, हिंदुस्तान ट्रेडिंग कंपनी सांचौर।
तो तमाम जो व्यापारी है उनमें जबरदस्त उत्साह नजर आ रहा है। 22 जनवरी को अयोध्या में राम मंदिर की भव्य प्राण प्रतिष्ठा और उसी को लेकर यहाँ तमाम जो व्यापारी है उनमें भी उत्साह। Lunaram, first India news, Jalore.